14 मई 2024 को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा और सूर्य का ये राशि परिवर्तन वृषभ राशि में होने वाला है। तो आगे आने वाला एक महीना वृषभ राशि के लोगों के लिए किस तरह से होने वाला है, चलिए जानते हैं विस्तार से। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी सूर्य के राशि परिवर्तन के प्रभाव के बारे में। 14 मई को सूर्य का राशि परिवर्तन है और सूर्य का ये राशि परिवर्तन आपके लग्न में होने वाला है, यानी वृषभ राशि में। और 15 जून 2024 यानी कि एक महीने तक सूर्य आपके लग्न में विराजमान रहेंगे। सूर्य का ये गोचर इन 30 दिनों में आपको किस तरह के रिजल्ट देगा? देखिए, सूर्य को अगर आप देखें तो सूर्य सरकार है, सूर्य शासन है, सत्ता है, सूर्य आपके फेम को देता है, सूर्य आपके जीवन में मान सम्मान देता है, पिता के कारक हैं, आत्मा के कारक हैं, प्रभुत्व देते हैं, अधिकार देते हैं, सरकारी नौकरी के कारक भी सूर्यदेव हैं, इच्छा शक्ति देते हैं। और जब सूर्य शुभ स्थिति में हो ना तो आपके अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, और जब सूर्य अशुभ हो जाएं तो ये अपोजिट हो जाती हैं। अभी की अगर बात करें तो अब सूर्य आपके बारहवें भाव में विराजमान थे, जो कि meshrashi में थे, उच्च स्थिति में, लेकिन अब आपके लग्न में प्रवेश होने वाला है, जहां पहले से ही गुरु बृहस्पति मौजूद होंगे और आपकी राशि के स्वामी भी 19 मई को यहीं आ जाएंगे। लेकिन हम बात कर रहे हैं सूर्य के गोचर की, कि सूर्य का गोचर कैसे रिजल्ट देगा। तो सूर्य आपके चौथे भाव के स्वामी हैं, केंद्र के स्वामी हैं। चौथा भाव कौन सा है? माता का है, सुख का है, भूमि का है, वाहन का, ये चौथा भाव है। चौथे भाव के स्वामी का लग्न में आना एक बड़ी शुभ स्थिति है, क्योंकि जब सुख का स्वामी, जब धन संपत्ति यानी भूमि भवन का स्वामी लग्न में प्रवेश करेगा तो अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो ये गोचर काल कैसा रहेगा, सबसे पहले आपके करियर के बारे में जान लेते हैं। देखिए, अगर आपके करियर की मैं बात करूं तो इस समय अवधि में आप बहुत एनर्जेटिक रहेंगे। सूर्य क्या है? सूर्य एनर्जी है और ये अग्नि तत्व की राशि है, और जब लग्न में बैठेगी तो आपको एनर्जी से भर देगी। आप बड़े बहुत ज़्यादा ऊर्जावान रहेंगे अपने हर एक काम को लेकर। इस समय अवधि में आप अपने किस तरह से अपने सुख को बढ़ा सकते हैं, संपत्ति को बढ़ा सकते हैं, नई गाड़ी खरीद सकते हैं, इस चीज़ की तरफ आपका बहुत अधिक ध्यान रहेगा और आप इन चीज़ों को पाने के लिए बेहद ज़्यादा प्रेरित भी रहेंगे। अगर आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, आप अगर आप कोई योजना बना रहे हैं, कुछ आइडियाज़ आपके पास हैं, तो मैं कहूँगी ये बहुत अच्छा समय होगा आपके लिए, ये इस एक महीने का समय।
क्योंकि सुख के स्वामी का लगन में बैठना आपको उसके प्रति बहुत अधिक एनर्जी देने वाला होगा, उन चीज़ों को प्राप्त करने वाला होगा, क्योंकि केंद्र का स्वामी केंद्र में बैठ रहा है और जब केंद्र का स्वामी केंद्र में जाएगा तो सकारात्मक रिजल्ट देगा, संभावनाएं ज़्यादा बढ़ जाएंगी आपके लिए अच्छे रिजल्ट की। अगर अगर आप सरकारी नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, अगर आप सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप काफ़ी दिनों से इस चीज़ के पीछे बड़ा भागदौड़ कर रहे हैं, तो सूर्य का ये गोचर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। क्योंकि देखिए सूर्य लगन में बैठेंगे तो आप सुख सुविधा कैसे प्राप्त कर सकते हैं, आप वाहन कैसे प्राप्त कर सकते हैं, भौतिक सुख कैसे ले सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बेहद शुभ रहने वाली है। सूर्य का गोचर एक महीने के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा। इस दौरान आप आवेदन कर सकते हैं, परीक्षा दे रहे हैं, आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठ रहे हैं तो वहाँ भी आपको अच्छी सफलता मिलने का योग रहेगा, अच्छे अंक की प्राप्ति आप कर पाएंगे। जो जातक सर्विस में है उन्हें अपने वरिष्ठों से आदेश लेने में थोड़ी सावधान परेशानी ज़रूर हो सकती है और इस दौरान उनकी सलाह को नज़रअंदाज करने का प्रयास भी आप कर सकते हैं। आप अपने मन के मुताबिक काम करते नज़र आ सकते हैं और साथ ही आप अपनी नौकरी में बदलाव करने की भी योजना बना सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें भी रहेंगी। कुल मिलाकर ये गोचर आपके वैसे कामकाज के लिए तो अच्छा है, लेकिन आपको अपने वरिष्ठों के साथ अच्छा संबंध बनाकर चले चलना पड़ेगा। सूर्य देखिए कहाँ बैठेंगे, लग्न में, और यहाँ से सीधी दृष्टि कहाँ डालेंगे, सप्तम पर, जो कि व्यापार का है, जो कि आपके वैवाहिक जीवन का है, जो आपके पार्टनरशिप का है, सीधी दृष्टि वहाँ होगी। तो बस अपने संबंधों को ठीक से करके चलेंगे तो अच्छा रहेगा। सूर्य दृष्टि डालेंगे तो कहीं ना कहीं अहम की भावना आ सकती है जीवन साथी के साथ, तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान देंगे। और जो स्टूडेंट्स हैं इस राशि के, और उनके लिए तो मैंने कहा बहुत अच्छा है, मन लगाकर आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी करें। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम कर रहे हैं उनकी भी मैं बात कर रही हूँ, मन लगाकर तैयारी करें, रिजल्ट अच्छा आपको मिल सकता है, जिससे आपके अंदर जो एक कॉन्फिडेंस है ना वो बढ़ जाए। क्योंकि जब आप ये समय ऐसा होगा जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा किसी भी परीक्षा को लेकर, तो उस कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए उपाय करेंगे। उपाय मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। स्वास्थ्य के लिहाज से देखें तो थोड़ा स्वास्थ्य संबंधी प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे सिर दर्द हो गया, माइग्रेन हो गया, या जिनको बीपी की समस्या या बीपी की समस्या भी हो सकती है, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा आपको ज़रूर ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। बाकी वृषभ राशि के जातकों के लिए कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, आप अपनी एक पहचान बनाने के लिए उत्सुक होंगे और व्यक्तिगत पहचान बनाने की एक मजबूत नींव आप रख सकते हैं। आपको विकास के नए अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। आप व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों क्षेत्रों में आश्वस्त रहेंगे, संतुष्ट महसूस कर पाएंगे। प्रोफेशनल जीवन में आप लीडरशिप के गुणों का प्रदर्शन कर पाएंगे। इस समय में आप अपने ऑफिस के कलीग्स को ज़रूर प्रेरित कर सकते हैं, अपने काम से अपनी तरफ प्रेरित कर सकते हैं। आपकी कार्य योजना, आपकी रणनीतियों को पसंद करेंगे। व्यवसाय से जुड़े लोग भी आपके जो व्यापार है उसमें थोड़े से आपके ऊपर हावी रह सकते हैं, तो अपने कामकाज पर पूरा फोकस बनाकर रखें।
और जैसा कि मैंने कहा पार्टनरशिप में काम करते हैं तो थोड़ा ध्यान रखना होगा और साथ में जीवन साथी के साथ भी थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। अपने रिश्तों को लेकर थोड़े पॉजिटिव रहेंगे। पर्सनल स्पेस की कमी हो सकती है, ऐसा लगेगा कि आपका पर्सनल स्पेस नहीं है, ऐसी चीज़ें मन में आ सकती हैं जिसकी वजह से लाइफ पार्टनर थोड़ा चिड़चिड़ा हो सकता है। इससे रिश्ते या शादी में थोड़ी सी कहीं ना कहीं नोकझोंक की स्थिति हो सकती है। तो बस ऐसी स्थिति में क्या होता है, थोड़ा धैर्य बना कर रखेंगे, थोड़ा सा धैर्य बना लेंगे तो चीज़ें जो हैं वो अच्छी हो जाएंगी। उपाय की अगर मैं बात करूं तो रोज़ आप सुबह सूर्यदेव को जल चढ़ाना शुरू कर दें, क्योंकि लग्न में बैठे हुए हैं तो मजबूत करें। चौथे भाव के केंद्र के स्वामी भी हैं, केंद्र के स्वामी को मजबूत करेंगे और लग्न में आके बैठे हैं तो वो अच्छे रिजल्ट देना शुरू कर देंगे। वैसे भी अच्छा है, लेकिन जो कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं उनका कहीं ना कहीं निवारण हो जाएगा। और जब आप जल चढ़ाते हैं ना तो उसमें थोड़ा सा कुमकुम ज़रूर डाल लिया करें। जब कुमकुम डालेंगे तो उसका भी आपको एक बेनिफिट देखने को मिलेगा। अब यहाँ देखिए चौथा भाव माता का भी भाव है और माता के भाव का स्वामी लग्न में, तो अपनी माता के प्रति आप बहुत अधिक आ, बहुत अधिक केयरिंग रह सकते हैं। अपनी आ, माता को प्रेम करने वाले, आपकी माता के साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी रहेगी, पिता के साथ भी आपकी बॉन्डिंग इस समय अवधि में अच्छी रहने वाली है। और साथ ही आ, अगर आपकी माता वर्किंग है तो माता के द्वारा भी आपको लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आपकी माता वर्किंग है तो उनके द्वारा भी लाभ की उम्मीदें बनती दिखाई दे रही हैं, जिससे आपके कई बड़े काम भी बन सकते हैं। तो वहाँ से भी चीज़ें अच्छी दिख रही हैं। ओवरऑल कहेंगे तो ये आ, महीना वृषभ राशि के जातकों के लिए धन के मामले में अच्छा है, करियर आपका अच्छा रहेगा और गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए अच्छा है, स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है। थोड़ा स्वास्थ्य का ही ध्यान रखें। उपाय और जो मैंने बताया, आप सूर्यदेव को जल तो चढ़ाना ही है और गायत्री मंत्र का भी जाप कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।